अस्सलाम वालेकुम। लेक्चर नंबर नौ, Punjab police constable traffic assistant written test preparation 2024। ये हमारी वीडियो सीरीज़ है। इससे पहले हम आठ वीडियोस बना चुके हैं और ये नाइन्थ लेक्चर है हमारा। इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन आंसर्स हैं पेपर के लिहाज से एम सी क्यूज़ बेस वो डिस्कस करते हैं। पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म कौन था? लियाकत अली ख़ान। पाकिस्तान का पहला सदर सिकंदर मिर्ज़ा। पाकिस्तान का पहला गवर्नर जनरल कायद आज़म। ये तीनों सवाल आपने अपने नोट्स में शामिल कर लेने हैं और इसके अलावा भी ऑलरेडी आप नोट्स बना चुके हैं तो इसको भी, इस पोर्शन को भी अपने नोट्स में लाजमी शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट है जी, पाकिस्तान का नाम किसने तजवीज़ किया? पाकिस्तान का नाम चौधरी रहमत अली ने तजवीज़ किया। कितने सालों बाद पाकिस्तान का पहला आइन नाफिजुल अमल हुआ था? नौ साल बाद। अब नाफिजुल अमल का मतलब है कि लागू कब हुआ? पहला आइन आपको पता है कि कब बना? उन्नीस सौ छप्पन में। पाकिस्तान की हिस्ट्री में तीन आइन आए हैं। उन्नीस सौ छप्पन का आइन पहला आइन था, उसके बाद उन्नीस सौ बासठ का आइन और उसके बाद अब जो है वो उन्नीस सौ तिहत्तर का आइन। पाकिस्तान में फ़िलहाल ये भी सवाल आता है कि कौन सा आइन जो है वो लागू है? उन्नीस सौ तिहत्तर का आइन। अब जो पहले वाले आइन थे वो ख़त्म क्यों हो जाते थे? क्योंकि मार्शल लॉ लगता था और पहले आइन जो है वो ख़त्म हो जाते थे, फिर नया आइन बनता था और नई हुकूमत बनती थी। तो इस तरह से ये कॉन्सेप्ट आप माइंड में रख सकते हैं। पाकिस्तान का पहला सदर ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, सिकंदर मिर्ज़ा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के पहले सदर कौन थे? मुस्लिम लीग ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। उन्नीस सौ छः में बनी थी, इसका हेड क्वार्टर और ये कहाँ बनी थी ऑलरेडी हम अपनी वीडियो सीरीज़ में बता चुके हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारा ये लेक्चर सुन रहे हैं तो आप पहले हमारे वो वीडियोस देखें, कॉन्सेप्ट क्लियर करें और फिर जो है इस वीडियो को देखें। एक अगर आप तरतीब के साथ देखेंगे ना तो आप बेसिक टू एडवांस तक जाएंगे और तैयारी आपकी अच्छी रहेगी, आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के पहले सदर कौन थे? सर आगा खान। अब मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप पहले ये याद कर चुके हैं कि मुस्लिम लीग कब बनी और कहाँ बनी, हेडक्वार्टर कहाँ था, तो वो आपको मतलब बेसिक है, वो आपको याद हो चुका है। अब हम उससे आगे थोड़ा सा पढ़ेंगे कि मुस्लिम लीग के पहले सदर कौन थे? सर आगा खान। पाकिस्तान का सबसे तवील ग्लेशियर कौन सा है? सियाचिन ग्लेशियर पाकिस्तान का सबसे बड़ा ग्लेशियर है।
पाकिस्तान की दूसरी बुलंद तरीन चोटी कौन सी है? नांगा पर्वत पाकिस्तान की दूसरी बुलंद तरीन चोटी है और सबसे जो पहली है वो आपको पता है के टू है। के टू गोडुन आस्टिन भी कहा जाता है। आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर जो उसकी लेंथ है के टू की। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पहला रेडियो स्टेशन कहाँ कायम हुआ? कराची और रावलपिंडी में। और ये भी हम पढ़ चुके थे, सवाल रिपीट हो रहा है कि मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान के जो मेन हैं वो तीन बड़े रेडियो स्टेशन हैं। पाकिस्तान कब यूएनओ का मेंबर बना? उन्नीस सौ सैंतालीस में। ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि यूएनओ कब बने, यूएनओ का मतलब क्या होता है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है, सारे सवाल। अब नेक्स्ट सवाल क्या है कि पाकिस्तान इसका मेंबर कब बना? उन्नीस सौ सैंतालीस में बना। इसके अलावा पाकिस्तान जो है वो आईएलओ एक ऑर्गेनाइजेशन थी, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, उसका भी मेंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में बना था। और उसके ये सवाल भी आता है कि पाकिस्तान ने सबसे, यानी कि पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान ने सबसे पहली कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन की थी, तो वो उसका आंसर आईएलओ है। शाहराह काराकोरम कहाँ से शुरू होता है? शाह काराकोरम हसन अब्दाल से स्टार्ट होता है। चीन Pakistan economic corridor CPEC, CPEC की कुल लंबाई कितनी है? चौबीस सौ बयालीस। नादरा, नादरा आपको पता है एक इदारा पाकिस्तान में काम करता है, कब कायम किया गया? 2000 में। NADRA stand for National Administrative Database Registration Authority. Nawaz Sharif कितनी बार वज़ीर आज़म मुंतखब हुआ? तीन बार। और शहबाज शरीफ दूसरी मरतबा मुंतखब हुआ है। ये भी आप आ, सवाल माइंड में रखिएगा, पूछा जा सकता है। सेनेट ऑफ पाकिस्तान कितने मेंबरों पर मुश्तमिल है? सेनेट के मेंबरान जो हैं सौ मेंबर होते हैं। अब मैं इसको अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करूं कि सेनेट और कौमी असम्बली, यानी कि अपर हाउस कौन सा है जी? सेनेट है, और लोअर हाउस नेशनल असम्बली है। लोअर सेनेट में भी अरकान होते हैं और नेशनल असम्बली के भी, कौमी असम्बली में भी अरकान होते हैं, एम एन एज़ वगैरह जो इलेक्शन से है मतलब कि जीतते हैं और उनकी फिर देखी जाती है कि कौन सी पार्टी के ज़्यादा बने हैं, तो फिर उसी पार्टी में से वज़ीर आज़म मुंतखब किया जाता है उनकी वोटिंग से, क्योंकि जो एम एन ए बन चुका है अब वो कौमी असम्बली में बैठेगा, तो उन्हीं में से जो लोग मुंतखब हो चुके हैं वो लोग वोटिंग करेंगे और उससे वज़ीर आज़म का इंतखाब किया जाएगा। तो ये सेनेट अपर हाउस होता है जिसमें सौ मेम्बरान होते हैं, और उसके बाद दूसरा लोअर हाउस कौन सा होता है?
नेशनल असम्बली या कौमी असम्बली। फिर उसके अलावा सूबों में होता है, सूबाई असम्बलीज होती हैं, हर सूबे में अलग पंजाब की अलहदा, सिंध की अलहदा, के पी के। लेकिन जो नेशनल असम्बली होती है वो हर सूबे में नहीं होती, वो सिर्फ एक ही होती है और सेनेट भी एक ही होता है। पाकिस्तान का सबसे तवील रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है जी? रोहरी स्टेशन। पहले आइन के नफाज के दौरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान कौन था? चौधरी मोहम्मद अली। यानी कि जब पहला आइन उन्नीस सौ छप्पन की बात कर रहा है। अब कुछ लोग यहाँ पे ये कंफ्यूज हो के ना वो देखेंगे कि नहीं पहला जो वज़ीर आज़म था आ, वो तो जो है ना लियाकत अली ख़ान था। नहीं, ऐसा नहीं है। सवाल आप गौर करें, वो पूछ रहा है कि पाकिस्तान का जब आइन नाफिज हुआ, कब नाफिज हुआ? उन्नीस सौ छप्पन में हुआ। तो उन्नीस सौ छप्पन में वज़ीर आज़म कौन थे? चौधरी मोहम्मद अली। पाकिस्तान का कौमी परिंदा चकोर और पाकिस्तान का कौमी जानवर वो पता है आपको, वो है जी मारखोर। दाल जो डी ऑप्शन में दिया हुआ है, ये पाकिस्तान का कौमी जानवर है। पाकिस्तान की कौमी सब्ज़ी भिंडी और इसके अलावा जूस में अगर देखें तो गन्ने का जूस। कौमी लिबास शलवार कमीज़। फ़िलहाल तो यही चीज़ें आ रही हैं जो मैं आपको बताता जा रहा हूँ। पाकिस्तान का कौमी जानवर ऑलरेडी रिपीट कर चुके हैं, हम पहले पढ़ चुके हैं, मारखोर। पाकिस्तान का आला सिविल अवार्ड कौन सा है? निशान पाकिस्तान। निशान हैदर जो है वो मिलिट्री अवार्ड है और सिविल अवार्ड निशान पाकिस्तान। पाकिस्तान में शाहराह काराकोरम की कितनी लंबाई है? आठ हज़ार आठ सौ सतासी किलोमीटर। कौमी कौमी परचम का गहरा सब्ज़ रंग अलामत है किस चीज़ की? मुसलमानों की अलामत है सब्ज़ रंग। और सफ़ेद रंग जो है, जो पाकिस्तान में माइनॉरिटीज़ हैं उनको, उनकी अलामत है, उनको ज़ाहिर करता है। पाकिस्तान में सबसे गर्म जगह कौन सी है? जैकबाबाद पाकिस्तान में सबसे गर्म जगह है। और स्कर्दू को कहा जाता है कि ये <clears throat> पाकिस्तान में सबसे ठंडी जगह है। पाकिस्तान का सबसे तवील दरिया कौन सा है? दरियाए सिंध सबसे तवील या बड़ा दरिया है। और पंजाब की बात करें तो वो सतलुज जो है वो सबसे लंबा दरिया है। ये भी सवाल हम पहले पढ़ चुके हैं। पाकिस्तान का कौमी रंग सफ़ेद सब्ज़ दोनों दोनों आप ऑप्शन ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान के झंडे में सफ़ेद और सब्ज़ दोनों हैं, तो पाकिस्तान का कौमी रंग भी ये दोनों शामिल हैं।
पाकिस्तान का कौमी लिबास शलवार कमीज़। पाकिस्तान का कौमी म्यूज़ियम कहाँ है? म्यूज़ियम जो है पाकिस्तान का कराची है। पाकिस्तान ने कौन सा क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता? उन्नीस सौ बानवे में। और ये सवाल काफ़ी दफ़ा कांस्टेबल के पेपर में पूछा जा चुका है। और Written Test जो होते हैं उसमें भी मैंने काफ़ी नोट किया है कि ये 92 वाला वर्ल्ड कप जो पाकिस्तान ने किस्मत से जीत तो लिया है, वो बार बार पूछा जाता है क्वेश्चन में कि बताएं कि पाकिस्तान ने कौन सा क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता, तो उन्नीस सौ बानवे, ये राइट ऑप्शन है इसका। गिलगित बल्तिस्तान का सबसे बड़ा शहर कौन सा है जी? स्कर्दू। स्कर्दू के बारे में हमने ये पढ़ा है कि ये ठंडी जगह है। कायदे आज़म के चौदह नकात कब शाये हुए? उन्नीस सौ उनतीस में। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का इंतकाल कब हुआ? ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को। पाकिस्तान का दूसरा गवर्नर जनरल कौन सा था? ख्वाजा नाजिमुद्दीन। पहला कौन सा था? कायदे आज़म। और पाकिस्तान की तारीख में चार गवर्नर जनरल रह चुके हैं। ग़ुलाम मोहम्मद जो है वो <clears throat> तीसरे नंबर पे थे। अब इसकी अगर हम तरतीब बनाएं ना, पहला जो है <clears throat> वो है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उसके बाद दूसरा ख्वाजा नाजिमुद्दीन, तीसरा ग़ुलाम मोहम्मद और चौथा सिकंदर मिर्ज़ा। और सिकंदर मिर्ज़ा पहला सदर भी है। जब पाकिस्तान एटमी ताकत बना तो इस दिन को हम क्या कहते हैं? योम तकबीर। अट्ठाईस मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को ये पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए और योम तकबीर इस दिन मनाया जाता है अट्ठाईस मई को। ये सवाल भी Written Test में कांस्टेबल के और मुख्तलिफ टेस्ट में पूछा जा चुका है, important question है। पाकिस्तान में सर्द तरीन मकाम कौन सा है? ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। नेक्स्ट भी हमारे पास आ गया है, स्कर्दू जो है पाकिस्तान में सर्द तरीन मकाम है और सबसे जो गर्म है वो जैकबाबाद। पाकिस्तान का वो कौन सा शहर है जो खुशबू का शहर कहा जाता है? Hyderabad is right option. रोशनियों का शहर कराची कहा जाता है। और इसके अलावा और कोई अगर मेरे माइंड में आता है तो वो मैं आपको ऐसे बता दिया करूँगा, वो भी आपने अपने नोट्स में लिख लेना है। पाकिस्तान के कौमी तराने का दौरानिया कितना है? एक मिनट बीस सेकंड, यानी कि अस्सी सेकंड। पाकिस्तान के कौमी तराने का दौरानिया है, यानी कि ड्यूरेशन है।
यौम पाकिस्तान कब मनाया जाता है जी? तेईस मार्च तेईस मार्च उन्नीस सौ चालीस को करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई थी। उस दिन की याद में हर साल तेईस मार्च को पाकिस्तान में यौम पाकिस्तान मनाया जाता है। पाकिस्तान का कौमी फूल कौन सा है जी? चंबेली। चंबेली भी ठीक है, जैस्मिन भी कहीं पे आ जाता है, वो भी ठीक है। ठीक है, क्योंकि इसी को ही जैस्मिन भी कहते हैं, चंबेली भी कहते हैं। पाकिस्तान का कौमी शायर कौन है जी? अल्लामा मोहम्मद इकबाल। मोहम्मद अली जिन्ना को कौन सी सन में कराची में पैदा हुए? पच्चीस दिसंबर अठारह सौ छिहत्तर को पैदा हुए। और कायद आज़म ने अपना कानून की इब्तिदा किस सन में की? उन्नीस सौ में।